दोस्तों Government एग्जाम की तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Preparation Adda को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Preparation Adda के अंदर। दोस्तों, आप सभी से विनम्र निवेदन है कि जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमको मोटिवेशन मिले। आपका सब्सक्राइब करने का कुछ नहीं जाता, कोई चार्ज नहीं जाता, बस एक हमको मोटिवेशन मिल जाता है, हमको अच्छा लगता है और हमको कुछ और नई नई वीडियो बनाने के लिए मन करने लगता है। तो इसी तरह से ये भी ट्रिक मैं लेकर आया हूँ आपको Biology की। देखिए, Biology के अंदर बहुत सारे बच्चों ने मुझे Biology के लिए कमेंट किया कि इसके ऊपर वीडियो बनाइए, तो ये पहली वीडियो Biology के ऊपर है। इसमें मैं आपको याद करवाने वाला हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट शाखाएँ हैं Biology की, उसको याद किस तरह से करें। उसको याद करने के बावजूद भी बहुत सारे स्टूडेंट भूल जाते हैं और नो डाउट बहुत सारे स्टूडेंट्स को हो सकता है याद भी हो, लेकिन भूलने के चांसेस तो बहुत ज़्यादा रहते हैं। लगभग आपको 90% ऐसे स्टूडेंट्स मिल जाएँगे जिनमें जिनको पूरी तरह से याद नहीं रहती हैं, डाउट में रहते हैं। तो आज मैं आपको ट्रिक के थ्रू सारी की सारी जो इंपॉर्टेंट शाखाएँ हैं जीव विज्ञान की, उनको मैं ट्रिक के थ्रू याद करवाऊँगा। आपको ध्यान से ट्रिक को समझना है और एक बार नहीं दो बार आपको देख लेनी है ट्रिक, तो 100% आपको रट जाएगी और आपको, आप भूलोगे भी नहीं, इतनी अच्छे से आपको याद हो जाएगी। तो पहली ट्रिक है, एपी नाम की एक मधुमक्खी सारे रेशम के कीटों को खा गई। देखिए, आपको बिल्कुल जो मैंने जितनी भी ट्रिक बनाई है बिल्कुल जनरल भाषा में और जनरल लैंग्वेज जो हम देखते हैं वैसी ही ट्रिक है, इसलिए आपको एकदम से याद हो जाएँगी। एपी नाम की एक मधुमक्खी सारे रेशम के कीटों को खा गई। तो इस ट्रिक में क्या छिपा हुआ है? देखिए, एपी का मतलब है यहाँ, एपी का मतलब है एपीकल्चर और मधुमक्खी, तो एपी नाम की एक मधुमक्खी, तो एपीकल्चर के अंदर मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। एपी एपीकल्चर के अंदर मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, आपको याद हो गया ना, एपी, एपीकल्चर के अंदर मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। इसी तरह से सारे रेशम के कीटों को खा गई, तो सारे का मतलब है सेरीकल्चर। सारे का मतलब क्या है? सेरीकल्चर में रेशम के कीटों का अध्ययन किया जाता है। रेशम के कीट ने कीट जो पाले जाते हैं उनका अध्ययन किया जाता, तो रेशम के कीट पालन का अध्ययन किया जाता। उसी तरह से एपीकल्चर के अंदर मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता। तो दोनों के पालने का अध्ययन है। एपीकल्चर भी आपको याद हो गया और सेरीकल्चर भी आपको याद हो गया। देखिए, दो कल्चर आपको बहुत अच्छे से याद हो गए। एपी नाम की एक मधुमक्खी, इसका मतलब एपीकल्चर के अंदर मधुमक्खी पालन का अध्ययन, सारे रेशम के कीटों को खा गई, तो सेरीकल्चर के अंदर रेशम के कीट पालन का अध्ययन किया जाता है। अब देखिए, जिस तरह से आपको इस ट्रिक में याद हो गया है, दो आपको कल्चर याद हो चुके हैं। एक तो आपको एपीकल्चर याद हो चुका है और आपको दूसरा याद हो चुका है सेरिकल्चर। उसी तरह से आपको मैं जितने बाकी कल्चर हैं, लगभग लगभग 14 15 कल्चर है इंपॉर्टेंट और लॉजी भी इंपॉर्टेंट है, इनको याद करना है इसी तरह से। तो आपको अभी दो याद हो चुके हैं, इसी तरह से मैं आपको और बताने वाला हूँ। दोस्तों, जिस तरह से अभी आपने एपीकल्चर की ट्रिक याद कर ली और सेरीकल्चर की ट्रिक याद कर ली, तो यहाँ पे इस ट्रिक के अंदर मोर देन फोर कल्चर हैं, लगभग चार या पाँच कल्चर हैं। और देख लेते हैं जितने भी कल्चर छिपे हुए हैं इसके अंदर, या फिर जितनी भी बायोलॉजी की शाखाएँ हैं इस ट्रिक के अंदर, लगभग चार पाँच शाखाएँ हैं, आपको मजा आ जाएगा। इस ट्रिक को भी ध्यान से देखना आपको। तो एक पीसी मछली ने, एक पीसी मछली ने कीटों से इंग्लिश में कहा, माई फाइल कहाँ है जिसमें कवक शैवाल हैं। देखिए आपको याद हो जाएगी, आप एक दो बार देखोगे तो आपको याद हो जाएगी, क्योंकि मैंने आपसे पहले ही कहा है कि मैंने ट्रिक वो चूज की है जिसमें आपको बहुत ज्यादा आसानी हो, बिल्कुल जनरल भाषा की हो। एक पीसी मछली, तो ये एक नहीं है, ये है एक पीसी मछली ने कीटों से इंग्लिश में कहा माई फाइल कहाँ है जिसमें कवक शैवाल है। एक पीसी मछली ने कीटों से इंग्लिश में कहा माई फाइल कहाँ है जिसमें कवक शैवाल है। तो इस ट्रिक के अंदर क्या छिपा हुआ है, ट्रिक आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगी। इसके अंदर छिपा हुआ क्या है, देखिए आपको एक बार रिवाइज कर लेना, अभी मेरे बताते बताते आपको रिवाइज भी करना है। एक पीसी मछली ने कीटों से इंग्लिश में कहा माई फाइल कहाँ है जिसमें कवक शैवाल है। तो इस ट्रिक के अंदर क्या छिपा हुआ है देख लेते हैं। तो इक का मतलब है इक्थियोलॉजी, इक का मतलब है इक्थियोलॉजी। तो इक्थियोलॉजी, इक का मतलब है, पीसी का मतलब है पीसी कल्चर, पीसी का मतलब है पीसी कल्चर, पीसी का मतलब है पीसी कल्चर। देखिए जिसके नाम के आगे कल्चर लग जाता है तो कल्चर लग जाता है तो उनमें 99% चांसेस रहते हैं अध्ययन के। तो यहाँ पर पीसी कल्चर, यहाँ बात कर रहा हूं पीसी कल्चर की, लिख के दिखा देता हूं पीसी कल्चर। तो पीसी कल्चर और यह है इक्थियोलॉजी, ये क्या है इक्थियोलॉजी। तो लॉजी इसका मतलब इसमें जो है इक्थियोलॉजी में जो है आपका अध्ययन किया जाएगा, और जबकि पीसी कल्चर के अंदर इसके अंदर मत्स्य मतलब पालने वालने का अध्ययन किया जाता है, इसमें पालन वगैरह होता है कल्चर के अंदर, और इक्थियोलॉजी में उसके ऊपर स्टडी की जाती है कितनी वैरायटी है। तो एक पीसी मछली ने कीटो से इंग्लिश में कहा माई फाइल कहाँ है जिसमें कवक शैवाल है। तो इक का मतलब है इक्थियोलॉजी, पीसी का मतलब है पीसी कल्चर। तो इक्थियोलॉजी के अंदर, इक्थियोलॉजी के अंदर मछलियों का अध्ययन किया जाता है, सिर्फ मछलियों का अध्ययन। तो यहाँ मछली जो है वो इक्थियोलॉजी के लिए है, इक्थियोलॉजी के लिए मछली है मतलब इक्थियोलॉजी के अंदर मछलियों का अध्ययन किया जाता है और पीसी कल्चर के अंदर मछली पालने का अध्ययन किया जाता है। देखिए दोनों बातों में अंतर है, इसलिए मैं थोड़ा जोर दे रहा था बात पर। इक्थियोलॉजी में, इक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन किया जाता है, जबकि पीसी कल्चर में मछली पालन का अध्ययन किया जाता है। तो देखिए आपको दो कल्चर यहां से याद हो चुके हैं, एक तो इक्थियोलॉजी और एक पीसी कल्चर। तो आपको दो शाखाएं याद हो चुकी हैं Biology की, यहां पर भी दो शाखाएं आपने पीछे याद की, तो टोटल हो गई चार शाखाएं। अब यह है कीटो से इंग्लिश में कहा, कीटो से इंग्लिश में कहा, तो कीटो का मतलब है कीट, तो कीटों का अध्ययन किसमें किया जाएगा, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो कीटों का अध्ययन इंग्लिश, तो यहां से इंग्लिश में छिपा हुआ है ई एन, तो यहां से निकालिए इंग्लिश में एन ई एंटोमोलॉजी, एंटोमोलॉजी। तो कीटों का अध्ययन किया जाता है एंटोमोलॉजी में। तो एंटोमोलॉजी में किया जाता है कीटों का अध्ययन, सिर्फ कीटों का अध्ययन। तो एक बार और देखिए ट्रिक को, एक पीसी मछली ने कीटों से इंग्लिश में कहा, तो एक मतलब इक्थियोलॉजी, पीसी मतलब पीसी कल्चर। इक्थियोलॉजी में मछलियों के, मछलियों का अध्ययन किया जाता है, जबकि पीसी कल्चर में मछली पालन का अध्ययन किया जाता है। कीटों से इंग्लिश में कहा, कीटों से इंग्लिश में कहा, कीटों का अध्ययन किया जाता है, इंग्लिश मतलब एंटोमोलॉजी, इंग्लिश मतलब ई एन, एन, तो एंटोमोलॉजी, कीटों का अध्ययन किया जाता है एंटोमोलॉजी के अंदर। क्या कहा उसने, माई फाइल कहाँ है, तो my phyle, P H Y L, phyle कहाँ है जिसमें कवक शैवाल है। तो माई का मतलब यहां पर, यहां पर माई का मतलब आया माइकोलॉजी, माइकोलॉजी, और फाई का मतलब है यहां पर फाइकोलॉजी। तो इसमें पहला आ रहा माइकोलॉजी, फिर आ रहा फाइकोलॉजी। तो माइकोलॉजी पहला आया, फिर आया फाइकोलॉजी। इसी तरह से कवक पहला आया, फिर आया शैवाल। तो कवक शैवाल है, तो कवक शैवाल है। तो माइकोलॉजी के अंदर आता है कवकों का अध्ययन और फाइकोलॉजी के अंदर आता है शैवालों का अध्ययन। तो आपको दोनों याद हो गए होंगे। तो यहां से आपने माइकोलॉजी पढ़ा, फाइकोलॉजी पढ़ा, इक्थियोलॉजी पढ़ा, पीसी कल्चर पढ़ा और एंटोमोलॉजी पढ़ा। तो आपने यहां से पांच पढ़ लिए, पांच शाखाएं यहां से पढ़ ली और दो शाखाएं पीछे से पढ़ी, तो टोटल शाखाएं कितनी हो गई, सात शाखाएं। अभी तक आप Biology की सात शाखाएं पढ़ चुके हैं। तो ये इंपॉर्टेंट शाखाएं हैं, आप इनको याद रखें और बाकी शाखाएं भी मैं आपको बताने वाला हूं नीचे। तो पहली शाखा को रिवाइज कर लेते हैं। पहली शाखा में क्या था, पहली शाखा में यह था कि एपी नाम की एक मधुमक्खी सारे रेशम के कीटों को खा जाती है। तो एपी का मतलब हो गया मधुमक्खी पालन का अध्ययन जो किया जाता है वो किया जाता है एपीकल्चर के अंदर। सारे रेशम के कीड़े मतलब सेरीकल्चर के अंदर किया जाता है रेशम के कीटों का अध्ययन।
तो वो हो गई थी पहली ट्रिक। दूसरी ट्रिक है, एक पीसी मछली ने कीटों से इंग्लिश में कहा माई फ़ाइल कहाँ है जिसमें कवक शैवाल है। तो एक पीसी, तो इक्थियोलॉजी और पीसी कल्चर दोनों के अंदर मछली से रिलेटेड है, है ना। एक में मछलियों का अध्ययन है, दूसरे में है मछली पालन का अध्ययन। कीटों से इंग्लिश में, इंग्लिश मतलब एंड, इंग्लिश मतलब एंड, तो एंटोमोलॉजी के अंदर किया जाता है कीटों का अध्ययन। क्या कहा उसने, माई फ़ाइल कहाँ है, तो माई मतलब माइकोलॉजी, फ़ाइल मतलब फाइकोलॉजी, माइकोलॉजी मतलब कवक, फाइकोलॉजी मतलब शैवाल। तो कवक और शैवाल का अध्ययन करना है, माइकोलॉजी में कवक का अध्ययन और फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन। तो इस तरह से हमने पाँच यहाँ पर ट्रिक, पाँच यहाँ पर शाखाएँ याद कर ली और दो शाखाएँ पीछे याद कर चुके, तो टोटल शाखाएँ हमने सात याद कर ली और बाकी सात शाखाएँ, लगभग सात आठ शाखाएँ और हैं इंपॉर्टेंट, उनको भी देख लेते हैं। अब इसमें अगली ट्रिक देख लेते हैं, ट्रिक नंबर थ्री है। इससे पहले दोनों ट्रिक मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दी आपको, I think याद भी हो गई होंगी। हमने वहाँ पर सात जीव विज्ञान की शाखाओं का अध्ययन कर लिया। तो अब यहाँ देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक ये भी है। तो उसी तरह से हम यहाँ पर लगभग सात जीव विज्ञान की शाखाओं का अध्ययन करेंगे और यहाँ अध्ययन तो नहीं, उनकी ट्रिक के थ्रू उसको याद करने की कोशिश करेंगे। ये आपको बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिखाई दे रहा है साथ सामने, इसको आपको समझना है, समझ में आ गया तो आपको याद भी हो जाएगा। तो समझना किस तरह से है, देखिए सिल्वर पेड़ पर सारी छिपकलियाँ, तो एक सिल्वर पेड़ है उसके ऊपर छिपकलियाँ, तो सिल्वर पेड़ पर सारी छिपकलियाँ पोमो फल पर, तो पेड़ है उस पेड़ के ऊपर एक फल है जिसका नाम है पोमो, तो पोमो फल पर आंट एवं पुष्प झाड़ियों में, तो पोमो फल पर तो छिपकलियाँ थी, अब बात कर रहे हैं आंट एवं पुष्प झाड़ियों में, तो पेड़ है, पेड़ के बराबर में झाड़ियाँ भी होंगी, तो आंट एवं पुष्प झाड़ियों में डेंड्रफ की तरह ऑर्फन स्नैक का इंतजार कर रहे थे। तो डेंड्रफ मैंने यहाँ वर्ड यूज किया है। देखिए अपने बालों को आप एक तरह से झाड़ी मान लीजिए और उसके अंदर जिस तरह से डेंड्रफ रहता है, तो झाड़ियों के अंदर डेंड्रफ, तो वही मैंने वर्ड यहाँ को लिया है क्योंकि अप्रोप्रिएट वर्ड नहीं मिल रहा था ट्रिक के लिए, तो ये डेंड्रफ यूज किया गया। तो झाड़ियों में, झाड़ी क्या हो गई, एक तरह से बाल हो गए बहुत घने, है ना, तो आप बालों को झाड़ियाँ मान लीजिए। तो झाड़ियों में डेंड्रफ की तरह ऑर्फन स्नैक का, ऑर्फन स्नैक का इंतजार कर रहे थे, इतने में ऑर्निट पक्षी आ गया। तो ये ट्रिक है, इस ट्रिक में आपको देखो कितना मजा आने वाला है। आपको अब याद होनी शुरू हो जाएँगे जब मैं आपको बताऊँगा कि कौन सी, कौन कौन सी विज्ञान की, जीव विज्ञान की शाखाएँ हैं और इसकी अंदर किस चीज का अध्ययन कर रहे हैं। तो देख लेते हैं सिल्वर, तो सिल्वर आता है सिल्वी कल्चर के लिए, सिल्वर यूज होता है सिल्वी कल्चर के लिए। तो सिल्वी कल्चर, सिल्वीकल्चर इसके अंदर किस चीज का अध्ययन करते हैं? यहाँ पर पेड़ है, सिल्वीकल्चर, सिल्वर के बाद में पेड़ है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। इसमें हम काष्ठी पेड़ों का संवर्धन का अध्ययन करते हैं। काष्ठी पेड़ों के संवर्धन का अध्ययन सिल्वीकल्चर के अंदर करते हैं। तो आपको सिल्वीकल्चर याद हुआ। सिल्वी सिल्वर पेड़ पर सारी छिपकलियां, तो सारी का मतलब है सोरोलॉजी, सोरोलॉजी। सारी का मतलब क्या है? सोरोलॉजी। सोरोलॉजी में छिपकलियों का अध्ययन करते हैं। तो आपको दो याद हो चुके हैं यहां से, सिल्वीकल्चर, एक तो वो आपको सिल्वीकल्चर और दूसरा सोरोलॉजी। तो सिल्वीकल्चर में काष्ठी पेड़ों के संवर्धन का अध्ययन, और वहीं सोरोलॉजी मतलब सारी छिपकलियां, तो सारी मतलब सोरो छिपकलियां, तो सोरोलॉजी में छिपकलियों का अध्ययन करते हैं। ये पोमो फल पर, पोमो फल पर, पोमो फल पर, तो पोमो का मतलब है पोमोलॉजी, पोमो का मतलब है पोमोलॉजी। तो पोमोलॉजी के अंदर फलों का अध्ययन करते हैं, पोमोलॉजी के अंदर फलों का अध्ययन करते हैं। तो आपको देखो तीन याद हो चुके हैं यहां से, सिल्वीकल्चर, सोरोलॉजी और पोमोलॉजी। तो पोमो फल पर आंट एवं पुष्प, तो आंट का मतलब है यहां, यहां आंट का मतलब एंथोलॉजी से है। मैं आपको लिख कर दिखाता हूं, एंथोलॉजी। तो एंथोलॉजी मतलब आंट एवं पुष्प, तो एंथोलॉजी के अंदर पुष्पों का अध्ययन किया जाता है, एंथोलॉजी के अंदर पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। झाड़ियों में डेंड्रफ की तरह, झाड़ियों में डेंड्रफ की तरह, तो देखिए यहाँ पर झाड़ियों बड़ी यूज किया गया, तो झाड़ियों में डेंड्रफ की तरह, तो झाड़ियों का अध्ययन अध्ययन भी किया जाता है। और कौन सी शाखा में किया जाता है जीव विज्ञान की, वो है डेंड्रोलॉजी। क्या है यहाँ पर? डेंड्रोलॉजी। मैं आपको लिख के दिखाता हूं, डेंड्रोलॉजी। तो डेंड्रोलॉजी के अंदर अध्ययन किया जाता है झाड़ियों का। तो आपको याद हो गया होगा, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सिल्वर पेड़ पर, तो सिल्वीकल्चर के अंदर काष्ठी पेड़ों के संवर्धन का अध्ययन। सारी छिपकलियां, तो सारी मतलब सोरोलॉजी, जिसके अंदर छिपकलियों का अध्ययन करते हैं। पोमो फल पर, पोमो मतलब पोमोलॉजी के अंदर फल का अध्ययन करते हैं। आंट एवं पुष्प, एंथोलॉजी में, एंथोलॉजी में अध्ययन करते हैं पुष्पों का। झाड़ियों में डेंड्रफ की तरह, तो झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है डेंड्रोलॉजी में। ऑर्फन स्नैक का इंतजार कर रहे थे। ऑर्फन मतलब, ऑर्फन यहां पर आता है ओफियोलॉजी के लिए, ओफियोलॉजी, ओफियोलॉजी। तो ऑर्फन मतलब ओफियोलॉजी, स्नैक मतलब इसका अंदर स्नैकों का अध्ययन किया जाता है, सांपों का अध्ययन किया जाता है। तो ओफियोलॉजी के अंदर अध्ययन किया जाता है सांपों का। तो आपको याद हो गया, देखिए ये भी ऑर्फन मतलब ओफियोलॉजी, ऑर्फन मतलब ओफियोलॉजी। तो आपको कितने याद हो चुके हैं यहाँ से? सिल्वीकल्चर, सोरोलॉजी, पोमोलॉजी, एंथोलॉजी, डेंड्रोलॉजी और ओफियोलॉजी। तो इतने याद हो चुके हैं। स्नैक का इंतजार कर रहे थे, इतने में ऑर्निट पक्षी आ गया। तो ऑर्निट का मतलब क्या है यहाँ? ऑर्निट का मतलब यहाँ ऑर्निथोलॉजी से है। किससे है? ऑर्निथोलॉजी। तो ऑर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। किसका अध्ययन किया जाता है? पक्षियों का अध्ययन किया जाता है ऑर्निथोलॉजी में। तो देखिए इस वीडियो में और आपको इस वाले ट्रिक नंबर थ्री से आपको लगभग सात Biology की शाखाएं याद हो चुकी हैं। Silviculture, sorology, pomology, anthology, dendrology, ophiology और ऑर्निथोलॉजी। एक बार आपको रिवीजन लगवा देता हूं। पहले वाली ट्रिक थी एपी नाम की मधुमक्खी सारे रेशम के कीटों को, मैंने आपको दिखा रखी है ऊपर। तो एपी नाम की मधुमक्खी सारे रेशम के कीटों को खा जाती है। तो एपी का मतलब क्या है? एपीकल्चर। एपीकल्चर के अंदर मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। सारे मतलब सेरिकल्चर, उसके अंदर रेशम के कीटों का अध्ययन किया जाता है। उसके बाद था ट्रिक नंबर टू, एक पीसी मछली ने कीटों से इंग्लिश में कहा माई फाइल कहाँ है जिसमें कवक शैवाल है। तो एक मतलब इक्थियोलॉजी, पीसी मतलब पीसी कल्चर, मछली। तो इक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन करते हैं, जबकि पीसी कल्चर के अंदर मछलियों के पालने का अध्ययन करते हैं। कीटों से इंग्लिश, इंग्लिश मतलब एन, इंग्लिश का मतलब शुरू के ई एन ले लो एन, तो एन एंथोमो एंटोमोलॉजी, तो एंटोमोलॉजी में अध्ययन किया जाता है कीटों का। उसी के साथ माई फाइल, तो माई मतलब माइकोलॉजी, फाई मतलब फाइकोलॉजी। कवक शैवाल हैं, तो कवक शैवाल, कवक माई के लिए और फाई के लिए शैवाल। तो माई फाइल आपको पता चल गया किस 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 चीज के लिए। तो यहाँ पर आपने देखा पीसी कल्चर आपको याद हुआ, इक्थियोलॉजी याद हुआ, एंटोमोलॉजी याद हुआ, माइकोलॉजी याद हुआ और साथ में फाइकोलॉजी याद हुआ। और इस वाले ट्रिक नंबर थ्री के अंदर आपको साथ याद करा चुका हूँ silviculture, sorology, pomology, entomology, dendrology, ophiology और साथ में ऑर्निथोलॉजी। ये इंपॉर्टेंट जीव विज्ञान की शाखाएं हैं, इनको आप हल्के में ना लेना, ये अक्सर पूछी जाती हैं और पूछी जाती रहेंगी आने वाले एग्जाम्स में भी। तो क्यों ना आप इसको वीडियो को देख के अच्छे से तैयार कर लें, ट्रिक लिख लें और अपने दोस्तों को भी शेयर करना इस ट्रिक को, अपने दोस्तों को अपने पास बिठाएं, खुद से वीडियो देखें और अपने दोस्तों को ट्रिक बताएं, खुद से लिख के बताएं, दोस्तों को समझाएं ट्रिक को। अगर एक दो बार आपने किसी को समझा दी ट्रिक तो आपको तो हंड्रेड परसेंट अपने से याद हो ही जाएगी और साथ में समझाने के बाद आपको इतनी अच्छे से याद हो जाएगी कि आप कभी भूलोगे भी नहीं। ठीक है, तो ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक जरूर कर दें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर कर दें। और पहली बार अगर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.